सबसे पहले जानते हैं कि आखिर तांबा क्या है और तांबे का महत्व क्या है। देखिए, तांबा जो है ये हमारे जीवन में प्रयोग होने वाली एक प्रमुख धातु है। हम बहुत सारे धातुओं का इस्तेमाल करते हैं, सोने का, चांदी का, लोहे का, एल्यूमिनियम का, जस्ते का, बहुत सारे मेटल हम इस्तेमाल करते हैं। उसमें तांबा एक ऐसी धातु है जो हमारे जीवन में काफ़ी इस्तेमाल होती है। तांबे को औषधीय धातु माना जाता है। तांबे के अंदर जो प्रॉपर्टी होती है, जो इसके गुण होते हैं, वो दवाई की तरह काम करते हैं, इसलिए तांबे को मेडिसिनल मेटल भी माना जाता है। तांबा जो है ये विद्युत का सुचालक है, यानी तांबे के अंदर से बिजली आगे बढ़ती है, बिजली को सपोर्ट करता है और ये अग्नि तत्व से भरपूर है। तांबे के अंदर 90% फायर होता है और 10% वाटर एलिमेंट होता है, ऐसा तांबे में पाया जाता है। ज्योतिष में तांबा जो है वो मंगल और सूर्य से संबंध रखता है, लेकिन ज्यादातर मामले में तांबा जो है वो मंगल की धातु मानी जाती है। ये शरीर के पित्त और वात को नियंत्रित करता है। आपके शरीर में तीन धातुएं हैं, कफ, वात और पित्त। उसमें जो पित्त है और जो वात है उसको तांबा नियंत्रित करता है। तांबे का प्रयोग पूजा और कार्यों में, पूजा उपासना में खूब किया जाता है। अभी भी जो पूजा की थाल बनती है, पूजा के लिए छोटे छोटे लोटे बनते हैं, आचमनी के लिए चम्मच बनता है, ये तमाम चीज़ें जो होती हैं, आप देखेंगे कि पूजा की जो तमाम चीज़ें बनाई जाती हैं, इस्तेमाल की जाती हैं, वो दरअसल तांबे से बनती हैं, क्योंकि तांबे को बहुत पवित्र धातु मानते हैं, इसलिए तांबे का इस्तेमाल पूजा के बर्तन आदि बनाने में किया जाता है। अब ये जानते हैं कि किस प्रकार से तांबे का असर हमारे शरीर पर और हमारे ग्रहों पर पड़ता है। अगर हम तांबे का इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो ये हमारे शरीर पर और हमारे ग्रहों पर कैसे असर डालेगा। देखिए, तांबे के प्रयोग से शरीर शुद्ध होता है। तांबे में लोग पानी पीते हैं तांबे के पात्र से। उसका कारण यह है कि पानी के अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टी आ जाती है, पानी के अंदर औषधीय गुण आ जाते हैं, इसलिए तांबे का प्रयोग करने से शरीर शुद्ध हो जाता है। और जो लोग तांबे के बर्तन से नियमित रूप से पानी पीते हैं या तांबे के बर्तन का नियमित रूप से इस्तेमाल करते हैं, उनके शरीर से सारा विष बाहर निकल जाता है। उनके शरीर में जो विष जमा हो जाता है वो बहुत आसानी से बाहर निकलता है।
तांबे के बर्तन का जीवन में अगर आप इस्तेमाल करते हैं, रेगुलरली तांबे के बर्तनों का अगर आप प्रयोग करते हैं, तो ये मंगल को मजबूत करके आपके रक्त को ठीक कर देता है, आपके ब्लड को ठीक बनाता है, ब्लड को प्यूरिफाई करता है और मंगल को मजबूत कर देता है। तांबे का प्रयोग करने से सूर्य भी मजबूत होता है, इसलिए तांबे के बर्तनों का इस्तेमाल करने से आपके उत्साह में, आपके कॉन्फिडेंस में, आपकी खुशियों में वृद्धि होती है, आपका मन प्रसन्न होता है और मन की जो चिंता, मन के जो तनाव की स्थिति है वो निश्चित रूप से दूर हो जाती है। तांबे के बर्तनों का इस्तेमाल करने से पाचन तंत्र, जो आपका पेट है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। और पेट की समस्याओं के मामले में ये कहा जाता है कि एक लोटे में या तांबे के गिलास में रात में पानी रखना चाहिए और सुबह उठ करके ब्रश करने के बाद घूंट घूंट करके वो पानी पीना चाहिए। ऐसा करने से पेट की समस्याओं से निजात मिलती है, पेट की समस्याएं दूर होती हैं, शरीर की जो त्वचा है वो अच्छी हो जाती है और शरीर के अंदर जो विष जमा हो गया है वो विष दूर हो जाता है। तो पेट की समस्याओं से भी निजात मिलती है अगर तांबे के बर्तनों का इस्तेमाल जीवन में किया जाए तो। अब आपको बताते हैं कि तांबे का प्रयोग करेंगे कैसे, क्या तरीका होगा जिससे तांबे का इस्तेमाल किया जाए। तांबे का छल्ला अनामिका उंगली में पहनना बहुत अच्छा होता है। एक copper का छल्ला बनवा लें और अनामिका उंगली में, मतलब जो तीसरी उंगली है, छोटी उंगली के बगल वाली उंगली है, इसमें आप धारण कर सकते हैं। रविवार को सवेरे भी पहन सकते हैं, मंगलवार को सवेरे भी पहन सकते हैं। अगर आप तांबे का छल्ला अपनी अंगुलियों में धारण करते हैं तो इससे आपका सूर्य भी प्रबल होता है और इससे आपका चंद्र और मंगल दोनों मजबूत हो जाते हैं। तांबे का छल्ला पहनने से या तांबा हाथ में पहनने से, कि आपने कलाई में तांबे का कड़ा पहन लिया या उंगली में तांबे का छल्ला पहन लिया, ऐसा करने से आत्मविश्वास अच्छा होता है, साहस अच्छा होता है और स्वास्थ्य भी आपका लगातार अच्छा होता चला जाता है, आपकी सेहत भी लगातार बेहतर होती चली जाती है। तांबे को कमर में भी पहन सकते हैं और पहले के ज़माने में छोटे बच्चों को और महिलाओं को तांबे का छेद वाला सिक्का लाल धागे में डाल करके कमर में पहनाया जाता था।
तो तांबे के सिक्के को या तांबे का एक छल्ला लाल धागे में डाल करके कमर में पहना जा सकता है। ऐसा करने से नाभि और हार्मोन्स की समस्या में सुधार होता है। अगर आपको नाभि की कोई समस्या है या पेट की कोई गंभीर दिक्कत है तो उसमें भी सुधार होता है। और अगर कोई हार्मोन की समस्या है, ख़ासतौर से महिलाओं की अगर हम बात करें, अगर कोई हार्मोनल इम्बैलेंस है या हार्मोन्स की समस्या है तो तांबा कमर में पहनने से उसमें लाभ होता है। तांबे का सिक्का छेद वाला लाल धागे में डाल करके अगर मंगलवार को गले में पहना जाए तो इसको धारण करने से दुर्घटनाओं से बचाव होता है। kundli में मान लिया मंगल खराब है, मंगल की वजह से आप दिक्कत में आने वाले हैं, तो आपको मूंगा तो पहना नहीं सकते। ऐसी दशा में क्या करेंगे कि तांबे का एक छेद वाला सिक्का लेंगे और उसमें लाल धागा डाल करके उसको गले में अगर आप पहन लेंगे तो किसी भी तरह की दुर्घटना से या मंगल से जुड़ी हुई समस्याओं से आपकी रक्षा होगी। अगर आप तांबे के पात्र का पानी पीते हैं तो इससे शरीर विषमुक्त होता है। ये एक बहुत पुरानी ट्रिक है और बहुत कारगर ट्रिक है कि रात में लोटे या गिलास में तांबे के पानी भर कर के रखें और सुबह उठ कर के ब्रश करने के बाद उस पानी को घूंट घूंट करके पी लें। ऐसा करने से आपका शरीर विषमुक्त होगा। शरीर में जो टॉक्सिन्स इकट्ठे हो गए हैं, जो जहर इकट्ठा हो गया है, वो बॉडी से निकल जाएगा। तांबे के बर्तन से पानी पीने से पेट संबंधी समस्याओं से मुक्ति मिलती है। अगर पेट से जुड़ी हुई कोई समस्या है तो उसमें भी सुधार की संभावना बन जाती है।